गाइस चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच गाइस इस आईपीएल का जो 22 मैच खेला जाएगा, मतलब CSK vs KKR के बीच गाइस जो आज का मैच होने वाला है उसके बारे में गाइस अपन इस वीडियो में डिटेल प्रेडिक्शन करने वाले हैं। एक तरफ गाइस आपको ऋतुराज गायकवाड़ कप्तानी करते हुए दिखेंगे और दूसरी तरफ श्रेयस अय्यर। अगर कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करूं तो इस आईपीएल 2024 में गाइस बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस कर रही है। वहीं चेन्नई सुपर किंग्स की बात करें तो अभी लास्ट दो तीन मैच गाइस सीएसके के लिए अच्छे नहीं गए। अब गाइस ये वाला मैच है ना जो खेला जाएगा वो चेन्नई सुपर किंग्स के घर पे खेला जाएगा, मतलब एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में। और यहाँ के गाइस अभी तक अगर पिच रिपोर्ट अपन देखें तो यहाँ के पिच पे गाइस अभी काफी रन बनते हुए दिख रहे हैं। तो क्या आज का मैच भी गाइस सेम पिच पे होगा या फिर आज का मैच कोई डिफरेंट पिच पे होने वाला है? इसके अलावा गाइस आपको बता दूं आज के मैच में जो आपको फैंटेसी की टीम बनाने में काफी ज्यादा दिक्कतें आ रही होगी, क्योंकि चेन्नई के पास भी गाइस अच्छे खासे बैट्समैन है। वहीं अगर मैं केकेआर की बात करूं तो रसेल है, नारायण है, श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, मतलब बहुत सारे प्लेयर है, रिंकू सिंह भी है। तो आज के मैच में गाइस कौन से प्लेयर को पिक करना है जो आपको इस वाले मैच में ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक दिला दे और साथ में आपको स्मॉल लीग भी विन करा दे, वो गाइस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और गाइस अपन इस वीडियो में देखेंगे कि क्या चेन्नई सुपर किंग्स की प्लेइंग 11 में आज भी चेंज देखने को मिलेगा। तो क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में CSK vs KKR की होने वाली है। इसके अलावा अपन देखेंगे गाइस जब चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच मैच होता है तब कौन-कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो परफॉर्मेंस देते हैं। और इसके अलावा guys M A Chidambaram stadium Chennai के इस ग्राउंड पर इन दोनों टीमों में से ऐसे कौन से प्लेयर हैं जो परफॉर्मेंस देते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। साथ में गाइस इस वाले मैच में जो सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है ना वो आ रही है कप्तान और वाइस कप्तान का सिलेक्शन करने में। तो गाइस आज के मैच के लिए सी और वीसी के लिए कौन बेस्ट चॉइस होगा वो भी अपन देखेंगे। और गाइस मैं आपको इस वाले मैच की फाइनल टीम भी दिखाऊंगा जिस टीम के साथ गाइस आज मैं खुद खेलने वाला हूं। तो अगर गाइस आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक वॉच कर लेते हो ना तो इस वाले मैच में भी गाइस आपकी विनिंग कंफर्म हो जाएगी। बस कंडीशन क्या है, आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। और गाइज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आप पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है sure expert support YouTube channel को, तो गाइज इसको पक्का से जाके सब्सक्राइब कर ले। नीचे सब्सक्राइब का बटन है और साथ में बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी वीडियो के अपडेट नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।
और गाइज इस वाले वीडियो में गाइज मैं आप लोगों के लिए एक शानदार ऑफर भी लेकर आया हूं। ऑफर क्या है कि गाइज आपको एक कॉन्टेस्ट बता जाए, बताया जाएगा। अगर आप उस कॉन्टेस्ट को प्ले करते हो और अगर आप उसमें विन कर जाते हो तो आप वीआईपी टिकट्स पा सकते हो किसी भी मैच की आईपीएल की, वो भी वीआईपी ट्रीटमेंट के साथ। तो वो आपको कैसे मिलेगा वो भी गाइज मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूं। और साथ में इस वाले वीडियो में गाइज एक एक्स्ट्रा फ्री गिव अवे भी रहेगा। अगर आप इस वीडियो पे लाइक करते हो, साथ में इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हो, और गाइज मैं आपसे एक इसी वीडियो के बीच में एक सिंपल सा प्रश्न पूछूंगा, अगर आप उसका आंसर सही कर देते हो तो आप हजार रुपए विन कर सकते हो और टोटल पांच लोगों को ये मिलने वाले हैं। तो ध्यान से गाइस कंप्लीट वीडियो देखना, क्योंकि आज के मैच में भी गाइस दो प्लेयर ऐसे हैं जो शायद परफॉर्मेंस नहीं देने वाले। कौन से प्लेयर है वो भी अपन देखने वाले हैं। तो CSK versus KKR Indian Premier League 2024 का 22 मैच खेला जाएगा एमए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में। और यहां का गाइस पिच कैसा होने वाला है वो अपन एक बार देखते हैं। गाइस आपको बता दूं एमए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई का जो पिच है ना, वो एक ऐसा पिच माना जाता है जो कि आप देख सकते हैं स्पोर्टिंग पिच हो। और स्पोर्टिंग पिच का मतलब ये होता है कि जिस पिच पर गाइस बैट्समैन को भी अच्छी मदद मिलती हो और बॉलर्स के लिए भी अच्छी खासी मदद हो। इसके अलावा गाइस इस वाले मैदान पर जो अभी तक जितने मैचेस खेले गए ना अगर इस आईपीएल 2024 के, तो गाइस यहाँ पे जितने भी बॉलर्स है ना उसमें जो फास्ट बॉलर्स होते हैं ना उनको विकेट्स ज्यादा मिल रहे हैं, स्पिनर्स को अभी उतने ज्यादा विकेट नहीं मिल रहे। अब मेरी इस बात पे कितनी सच्चाई है गाइस वो मैं अभी आपको डेटा दिखाऊंगा तब आपको और पता लगेगा। इसके अलावा गाइस इस वाले वेन्यू पर अभी तक 132 मैचेस हो चुके हैं, जिसमें से जिस टीम ने पहले बैटिंग की उसने 70, जिसने सेकंड बैटिंग की उसने 60 और एवरेज स्कोर आप देखिए 175 का है। तो गाइस कुल मिला के मैं अगर बात करूं तो इस वाले मैदान पे गाइस आपको एक अच्छे खासे रन बनते हुए दिखेंगे, मतलब पिच बैटिंग सपोर्टिव है। बॉलिंग में अगर देखें तो गाइस आपको फास्ट बॉलर्स को मदद मिलते हुए ज्यादा दिखेगी, स्पिनर्स को अभी उतनी ज्यादा मदद नहीं मिल रही। बट इसमें गाइस एक कंडीशन है, हो सकता है आज का मैच डिफरेंट पिच पे हो तो हो सकता है स्पिनर्स भी गेम में आए। तो आज के मैच के लिए गाइज आपको कौन से बैट्समैन और कौन से बॉलर्स को रखना है वो गाइज मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। साथ में गाइज CSK vs KKR के आज के मैच की टीम प्रेडिक्शन भी अपन देखने वाले हैं। बट गाइज मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, गाइज देखिए मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जहां पे दो लाख से ज्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं और बिल्कुल फ्री में टीम लेके अच्छी विनिंग कर रहे हैं। और वो टीम गाइज मैं खुद शेयर करता हूं। अगर आप लास्ट मैचों की टीम भी देखोगे तो 70% मैचेस में क्लीन स्वीप हुआ है। अगर आपने इसको ज्वाइन कर रखा है बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रखा तो इसी वीडियो के गाइड डिस्क्रिप्शन में और comment में आपको टॉप पर एक लिंक पिन किया हुआ दिखेगा नीले कलर का, Sure Expert Support के नाम से, बस आपको उस पर क्लिक करना है, आप सीधा टेलीग्राम पे आ जाओगे। गाइस बिल्कुल फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है, पक्का से ज्वाइन कर लेना Telegram channel Sure Expert Support, link इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और comment में।
अब गाइस मैं अभी आपको कह रहा था कि यहाँ का जो पिच है बैटिंग सपोर्टिव है, मैंने आपको एक बात और बोली कि पिच पेसर्स को मददगार है। अब इस आईपीएल 2024 में गाइस यहाँ पे दो मैच हो चुके हैं, उसमें कैसा स्कोर बना है। 26 मार्च 2024 को मैच हुआ था चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच। चेन्नई सुपर किंग्स ने भाई 206 बनाए थे, गुजरात 143 बना पाया। और इस वाले मैच में आप देखिए फास्ट बॉलर्स को 10 विकेट मिले, स्पिनर्स को केवल तीन ही विकेट मिले। इसके बाद गाइस यहाँ पे उससे पहले आप देखिए 22 मार्च 2024 को मैच खेला गया था, जो कि आईपीएल का पहला मैच था आरसीबी और चेन्नई के बीच। आरसीबी ने भाई 173 बनाए थे, चेन्नई ने 176 बना के मैच को विन किया। और इस वाले मैच में भी आप देखिए पेसर्स को आठ और स्पिनर्स को एक विकेट मिले। और गाइस चलो ये तो 2024 की बात हो गई 2023 का भी कोई मैच उठा लेते हैं। उसमें गाइस देखिए 24 मई का मैच था मुंबई इंडियंस और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच। इस वाले मैच में मुंबई ने एक सौ बयासी बनाए थे, एलएसजी 101 पे ऑल आउट हो गया था। और इस वाले मैच में भी आप देखिए फास्ट बॉलर्स को 14 विकेट मिले, स्पिनर्स को केवल एक ही विकेट मिला। तो कहीं ना कहीं गई जो इस वाले ग्राउंड का लोग बताते हैं कि यहाँ पे जो स्पिनर्स मददगार होता है पिच, बट मुझे ऐसा लग नहीं रहा। अभी तक के अगर अपन देखें डेटा के अकॉर्डिंग तो कहीं ना कहीं फास्ट बॉलर्स इफेक्टिव हो रहे हैं और रन भी काफी बन रहे हैं। बट आज के मैच में गाइज अपन क्वालिटी स्पिनर्स को अपनी टीम में पिक करेंगे। अब ये क्वालिटी स्पिनर कौन है गाइज वो मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं, उनको आप पक्का से रख लेना, वो इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। अब गाइज आज के मैच के लिए सीएसके की प्लेइंग 11 में क्या कोई चेंज होगा, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में इनका कंटिन्यू चेंज हो रहा है। मुस्तफिजुर रहमान चले गए हैं, पथिराना लास्ट मैच में खेले नहीं थे तो पता नहीं आज के मैच में अवेलेबल है या नहीं। इसके अलावा क्या केकेआर की प्लेइंग 11 में कोई चेंज होगा, तो सबसे पहले अपन प्लेइंग 11 देखते हैं दोनों टीमों की क्या रहेगी। सीएचए की तरफ से देखें तो ऋतुराज गायकवाड़ के साथ रचिन रविंद्र आएंगे ओपन करने, इसके बाद रहाणे, शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा, फिर डैरी मिशेल, महेंद्र सिंह धोनी सर, फिर मोइन अली, दीपक चहर, तुषार देशपांडे, महेश तीक्षणा और मुकेश चौधरी। अब अगर आप इस वाली टीम में देखोगे ना तो सबसे बड़ी जो दिक्कत आ रही है ना, जो अपने को क्वेश्चन पैदा कर रही है कि क्या आज के मैच में ऋतुराज गायकवाड़ को रखे या ना रखे, क्योंकि परफॉर्मेंस अभी तक आ नहीं रहा। रहाणे गाइस क्या आज के मैच में बेस्ट पिक होंगे? रन जरूर बनाता है बट उतने ज्यादा रन नहीं बना रहा अगर आप हर मैच में उठा के देखोगे। रविंद्र जडेजा भी गाइस अपनी बॉलिंग से वो रिदम में नहीं दिख रहा, और सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है कि भाई बॉलिंग में से किसको लेके आए और कौन सा बॉलर खेलेगा, क्या पथिराना की वापसी होगी वो भी अपन देखेंगे, क्योंकि चौधरी भी है, तीक्षणा भी है, तुषार है, दीपक है, मोइन अली है, मिशेल है, जडेजा है, दुबे है, मतलब इनके लगभग सभी बॉलिंग कराते हैं दो चार प्लेयर को छोड़ के। तो आज के मैच के लिए गाइस जो अपन बॉलिंग का सिलेक्शन करेंगे ना वो इस बेसिस पे करेंगे कि कौन सा बॉलर कंप्लीट ओवर्स कराएगा और साथ में डेथ में बॉलिंग कराएगा, मतलब 15 से 20 ओवर्स। और जो बड़े प्लेयर्स को सिलेक्शन में आपको दिक्कत आ रही है ना, उसके लिए मैं गाइस अभी आपको प्लेयर बैटल दिखा दूंगा जिसके बेस पर आप बड़ा प्लेयर ड्रॉप कर पाओगे। तो आने वाला वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं स्किप मत करिएगा, आपके फायदे के लिए बोल रहा हूं।
इसके अलावा केकेआर की अगर मैं प्लेइंग इलेवन की बात करूं तो फिलिप साल्ट के साथ आएंगे सुनील नारायण ओपन करने। इसके बाद A Raghuvanshi, Andre Russell, Shreyas Iyer, Rinku Singh, Venkatesh Iyer, फिर रमनदीप सिंह, मिशेल स्टार्क, हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती, वैभव अरोरा। अब अगर आप इस टीम में देखोगे ना, लगभग सभी प्लेयर की फॉर्म अच्छी है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि क्या आज के मैच में फिलिप साल्ट अच्छा करने वाले हैं। पहला, दोनों अय्यरों में कौन से अय्यर को रखे, श्रेयस को रखे या वेंकटेश को रखे, और बॉलिंग सेक्शन में भी गाइस इतने सारे ऑप्शन है तो कौन सा बेस्ट रहेगा वो गाइस अपन देखेंगे। तो गाइस अब मैं आगे आपको बताऊंगा आज के मैच के लिए 22 में से कौन से ऐसे 11 प्लेयर है जो आपको आज के मैच में रखने हैं, किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है। और गाइस मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो पे जो लाइक का टारगेट है ना वो है 5000 लाइक्स का। भाई अगर आप 5000 लाइक्स कर देते हो ना कंप्लीट, तो बहुत मुझे अच्छा लगेगा, मोटिवेशन मिलेगा और साथ में आप फ्री गिव अवे भी विन कर जाओगे अगर आप लाइक करोगे। और अभी एक प्रश्न पूछूंगा, उसका आंसर सही देते हो तो आप गिव अवे के विनर हो जाओगे और गिव अवे में आपको हजार रुपए मिलेंगे पांच लोगों को। तो कंप्लीट वीडियो देखना है, लाइक भी पक्का से कर देना है। इसके अलावा गाइस आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि आज आपको एक ऑफर मिलेगा जिसमें आप है ना आईपीएल के किसी भी मैच की वीआईपी टिकट विन कर सकते हो। अब ये वीआईपी टिकट गाइस आप कैसे विन कर सकते हो, ध्यान से सुनना। सबसे पहले गाइस आपको My11Circle एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और My11Circle एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको कहीं नहीं जाना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment में टॉप पर जो सबसे पहला लिंक आपको दिख रहा होगा वो My11Circle का है। उस लिंक पे क्लिक करके आपको इस ऐप को सबसे पहले जाके डाउनलोड करना है। डाउनलोड करते ही गाइस आपको कंपनी की तरफ से फ्री पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिलेगा। उसके बाद आपको CSK vs KKR का मैच एप्लीकेशन में ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस आपको एक कॉन्टेस्ट दिखेगा वीआईपी कॉन्टेस्ट के नाम से। किस नाम से दिखेगा? वीआईपी कॉन्टेस्ट, जिसकी वैल्यू शायद एक रुपए की होगी, मतलब आप एक रुपए के अंदर वो कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे। और अगर वहां पर आपकी रैंक वन आ गई तो आपको मिलेंगे गाइस वीआईपी टिकट्स, आप ये देख सकते हैं। और ये किसी भी मैच की मिल जाएगी। मान लो आप रहते हो कहीं दूर, मान लो आप रहते हो हरियाणा में, तो हरियाणा में अगर उधर मैच हो रहे होंगे, अगर आईपीएल के वहां पे मैच होंगे तो आपको वहां पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा। साथ में आना जाना सब My11Circle ऐप की तरफ से। तो बिल्कुल शानदार मौका है मैच देखने का, वो भी वीआईपी ट्रीटमेंट के साथ। तो पक्का से ऐप को डाउनलोड करना और इस कॉन्टेस्ट को पक्का से ज्वाइन करना, बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है। और गाइज इसके अलावा यहाँ पे अगर आप ग्रैंड लीग खेलोगे, रैंक वन पे आ गए, एक करोड़ रुपए का कैश प्राइज है। और एक और चीज, यहाँ पे अगर आप डिपॉजिट करते हो कोई भी अमाउंट, हजार दो हजार जो भी करते हो, तो मेरा कोड यूज करना है एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस। ये कोड यूज करने पर आपने हजार डिपॉजिट किया तो बीस परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब हजार पे बारह सौ। तो पक्का से जाइए My11Circle ऐप को साइन अप करिए, डाउनलोड करिए, इस ऐप पे खेलिए। और इस वाले मैच के लिए टीम कैसे बनानी है वो तो मैं आपको आगे बताने वाला हूं।
बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। और साथ में गाइस मेरा Telegram channel sure expert support को भी पक्का से ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पे जो मैं टीम शेयर करता हूँ ना, आप देखिए ये सारी मैं खुद करता हूँ और 70% मैचेस में अच्छी विनिंग हो रही है। लास्ट मैच में भी मेरी टीम में कप्तान विराट कोहली था और संजू सैमसन वाइस कैप्टन था, वन साइडेड अच्छा किया। तो पक्का से ज्वाइन करना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट में दिख जाएगा श्योर एक्सपर्ट के नाम से। और इस यूट्यूब चैनल को भी पक्का से सब्सक्राइब कर लेना। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट स्टार्ट होता है कि अब आज के मैच के लिए कौन से ऐसे 11 प्लेयर है जो अपने को लेके चलने हैं। तो ध्यान से गाइस बिल्कुल नजरें गड़ा के रखना, 5000 जो लाइक्स है वो भूलना मत कंप्लीट कराना। चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता की तरफ से देखें तो यहां पर है Mahendra Singh Dhoni sir CSK side से। लास्ट तीन मैचों में भाई एक सैंतीस जीरो, एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में एवरेज बहुत अच्छा है 41 का, और केकेआर के अगेंस्ट अप्रोक्स 50 का एवरेज है। मतलब जब भी केकेआर के अगेंस्ट खेलते हैं ये हाफ सेंचुरी बना देते हैं। केकेआर की तरफ से बात आती है फिलिप साल्ट की, जो कि ओपन करने वाला है। लास्ट तीन मैचों में अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं अच्छा परफॉर्मेंस आ रहा है, अठारह तीस चौवन। सामने वाली टीम सीएसके के अगेंस्ट दो मैच खेले 20 रन। अब देखिए यहाँ पे गाइस महेंद्र सिंह धोनी सर का एवरेज तो बहुत अच्छा है मान लिया, पर दिक्कत क्या है सबसे बड़ी कि भाई बैटिंग ही नहीं आती, बहुत नीचे बैटिंग करते हैं, तो बैटिंग ही नहीं आएगी तो पॉइंट कहां से मिलेंगे। इसलिए मेरे हिसाब से विकेट कीपर में जो सबसे सेफ चॉइस है वो है फिलिप साल्ट, और इसी के साथ ही आपको आज के मैच में जाना है। तो 11 में से गाइज मैंने एक प्लेयर आपके लिए सेलेक्ट कर लिया है, बाकी के 10 कौन होने वाले हैं वो मैं अभी आगे आपको बताने वाला हूं वन बाय वन करके। इसके बाद गाइज बात आती है यहाँ पे बैटिंग सेक्शन की कि सीएसके की तरफ से बैटिंग में से किसको रखे, बहुत सारे बैट्समैन हैं इस टीम में। पहला नाम है इनके कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ का, ओपन करेगा। और इसका अगर मैं रिकॉर्ड देखूं केकेआर के अगेंस्ट सात मैच 260 रन सैंतीस का एवरेज है, इस मैदान पर भी सैंतीस का एवरेज है। लास्ट तीन मैचों में छब्बीस एक छियालीस। शिवम दुबे की बात करें जो कि मिडिल ऑर्डर का बैटर है, नंबर चार पे खेलता है, बहुत ही एग्रेसिव अप्रोच में खेलता है। और अगर आप इसकी परफॉर्मेंस देखोगे लास्ट तीन मैचों की पैंतालीस अठारह इक्यावन, इस मैदान पर छत्तीस का एवरेज है। और सामने वाली टीम केकेआर के अगेंस्ट पांच मैच खेले एक सौ इकतालीस रन बनाए, मतलब हर तरीके से बेस्ट लग रहा है। रचिन रविंद्र भाई ओपन करने वाला है, अभी थोड़ा सा फॉर्म खराब हुआ है, लास्ट दो मैचों में आप देखिए चौदह रन बनाए केवल, और इस मैदान पे दो मैच 83 रन अप्रोक्स बयालीस का एवरेज। और यहाँ पे है रहाणे, इसका रिकॉर्ड देखिए केकेआर के अगेंस्ट उतना बेटर नहीं है, केवल 16 का ही एवरेज है, बट इसके साथ भी एक प्लस चल रहा है। प्लस क्या है यहाँ पे लास्ट तीन मैचों में पैंतीस पैंतालीस बारह।
तो अब गाइस बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है यहाँ पे किसको रखें। अब गाइस मैंने आपके लिए ना आज के मैच के लिए दो टीम बनाई है। एक टीम में मैंने रहाणे और रचिन को रखा है और एक में मैंने इन दोनों को ड्रॉप करके दूसरा प्लेयर भी रखा है। तो वो कौन सा प्लेयर है वो बताता हूँ। उससे पहले आपको बता दूं गाइस आज के मैच के लिए आपको ऋतुराज को रख लेना है या फिर रचिन रविंद्र, इनमें से कोई एक पक्का से रख लेना। शिवम दुबे को भाई बिल्कुल मिस मत करना। और बाकी गाइस ये दोनों प्लेयर है वो मैं कैसे रखूंगा वो मैं अभी बता दूंगा। ऋतुराज को कैसे रखना है और रहाणे को आपको कैसे यूटिलाइज करके चलना है। इसके बाद बात करते हैं केकेआर की बैटिंग सेक्शन की। अब केकेआर की तरफ से भी जब से सुनील नारायण ओपन करने आए ना, उनका बैटिंग सेक्शन में गड़बड़ा गया है। कभी कौन आ जाता है कभी कौन आ जाता है। पहला नाम है Rinku Singh, left handed batter है। लास्ट मैच में तबाही मचाई थी, 26 ही बनाए थे बट बहुत एग्रेसिव। इस मैदान पे दो मैच छप्पन रन और सीएसके के अगेंस्ट भी एवरेज आप देखोगे चौंतीस का है, पांच मैच एक सौ छत्तीस। तो रिंकू सिंह की गाइस एक खासियत है, इसका हर जगह आपको रिकॉर्ड अच्छा ही दिखेगा, बहुत बेटर प्लेयर है। श्रेयस अय्यर जो कि इनके कप्तान है, नंबर पांच पे खेलेंगे। अभी तक अगर आप इस आईपीएल 2024 में देखोगे तो फॉर्म मेरे को उस लेवल पे नहीं लगी, अठारह उनतालीस जीरो। इस मैदान पर दो मैच इक्यावन रन, सामने वाली टीम के अगेंस्ट एवरेज 26 का। वेंकटेश अय्यर की मैं बात करूं भाई, लास्ट मैच में फ्लॉप हुआ, उससे पहले 50 बनाए। सीएसके के अगेंस्ट एवरेज आप देखिए 23 का है। और रघुवंशी भाई लास्ट मैच में नंबर तीन पर आया था, 54 की बहुत ही जबरदस्त पारी खेली। अब यहां पर भी अगर आप चारों प्लेयर देखोगे ना एज ए एवरेज लग रहे हैं, आप ये नहीं कह सकते कि ये फॉर्म में है, आप ये भी नहीं कह सकते कि ये खराब फॉर्म में है। इसीलिए आज के मैच में टीम बनाने में सबसे बड़ा सरदर्द है, क्योंकि किसको रखे किसको ड्रॉप करें। मेरे हिसाब से गाइज आपको रिंकू सिंह को पक्का से अपनी टीम में रख लेना है। ये प्लेयर गाइज काफी अच्छा करके दे सकता है। दूसरा प्लेयर गाइज वेंकटेश या रघुवंशी में से कोई एक आप रख सकते हो जो आपको बेटर लगे। मेरे हिसाब से रघुवंशी ज्यादा बेटर है वेंकटेश अय्यर के कंपैरिजन में, क्योंकि चेन्नई की बॉलिंग यूनिट वैसे थोड़ी स्ट्रांग है तो कहीं ना कहीं इसको परेशान कर सकती है, इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है। बाकी श्रेयस को भी आप लेना चाहो तो ले सकते हो। अब बात आती है गाइस चेन्नई और केकेआर के ऑलराउंडर्स के। गाइस आज के मैच में बॉलिंग और ऑलराउंडर के सिलेक्शन में मैं आपको आगे वो बताऊंगा कौन सा ओवर कंप्लीट ओवर्स करेगा और डेथ में, वो चीज पक्का से देख लेना जिससे आपके लिए इजी हो जाएगा टीम सेलेक्ट करना। यहाँ पे पहला नाम है रविंद्र जडेजा, डैरी मिशेल, मोइन अली। जडेजा की बात करूं, टीम का मेन स्पिनर है, नंबर पांच पे खेलेगा। इस मैदान पे अब तक तीस विकेट ले जा चुका है, केकेआर के अगेंस्ट इक्कीस विकेट। लास्ट मैच में अपनी बैटिंग से अच्छा किया इकतीस रन, उससे पहले इक्कीस, उससे पहले सात और विकेट के नाम पर एक। तो जडेजा का गई जो मेन काम है ना वो है बॉलिंग से विकेट निकालना, वो तो मिल नहीं रहे पर बैटिंग से जरूर रन बना रहा है हर मैच में। डैरी मिशेल जो कि फास्ट बॉलर है, लास्ट तीन मैचों में तेरह रन, चौंतीस रन, चौबीस रन, एक विकेट। इस मैदान पर दो मैच छियालीस रन और साथ में एक विकेट। और यहां पर मोइन अली को लास्ट मैच में मौका मिला था, बहुत अच्छी बॉलिंग कराई, चार विकेट ले जा चुका है अब तक लास्ट दो मैचों में।
बट आपको बता दूं केकेआर के अगेंस्ट इसको विकेट ज्यादा मिलते नहीं है। छह मैच इसने केकेआर के अगेंस्ट खेला है, केवल एक ही विकेट मिला है और रन भी आप देखोगे तो केवल एक सौ इकसठ ही बनाए। तो मोइन अली गाइस मुझे उतना ज्यादा बेटर पिक नहीं लग रहा, बट आपको आज के मैच के लिए रविंद्र जडेजा और डैरी मिशेल ये दोनों को लेके आना पड़ेगा, क्योंकि बैटिंग दोनों बहुत अच्छे कर रहे हैं और जब जब मौका मिल रहा है अच्छे रन बना रहे हैं और साथ में बॉलिंग का तो ऑप्शन है ही। इसलिए गाइज मैं यहाँ पे दोनों को रख रहा हूँ, जडेजा और डैरी मिशेल को। इसके बाद गाइस कोलकाता नाइट राइडर्स का ऑलराउंडर सेक्शन तो मेरे हिसाब से इस आईपीएल 2024 का सबसे स्ट्रॉन्ग सेक्शन है, क्योंकि यहाँ पे दो ऐसे प्लेयर है, रसेल और सुनील नारायण, जो अपने दम पे मैच जिता देते हैं। अगर रसेल की मैं बात करूं भाई, फास्ट बॉलर है, नंबर चार पे खेलता है। लास्ट तीन मैचों में आप देखिए इकतालीस रन एक विकेट, दो विकेट, चौसठ रन दो विकेट। इस मैदान पर आठ मैच आठ विकेट, दो सौ पांच रन। रमनदीप सिंह की बात करें, लास्ट दो मैचों में सैंतीस रन बनाए और यहाँ पे सुनील नारायण भाई क्या एग्रेसिव अप्रोच में खेल रहा है, जो पुराना नारायण था ना वो दिख रहा है। लास्ट मैच में पिचासी, फिर एक विकेट, सैंतालीस एक विकेट, दो रन एक विकेट। और इस मैदान पर भी आप देखिए इसका बॉलिंग से भी रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, नौ मैच तेरह विकेट और सीएसके के अगेंस्ट बाईस मैच छब्बीस विकेट। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि, कि नारायण आज के मैच में अगर जल्दी आउट हो जाता है तो क्या ये बॉलिंग से भी विकेट देगा, ये कितने ओवर्स करेगा वो अपन आगे देखेंगे। बाकी गाइस मेरे हिसाब से आप चाहे एसएल खेल रहे हो या जीएल, मतलब स्मॉल लीग या फिर ग्रैंड लीग, रसेल और नारायण को गाइस अपनी टीम में पक्का से रख लेना, दोनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं आज के मैच के लिए, बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करना है आज के मैच के लिए। अब इन दोनों में से गाइस कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है, वो मैं अभी बताने वाला हूं। अब बात करते हैं गाइस बॉलिंग सिलेक्शन की। बॉलिंग सिलेक्शन में गाइस अगर सीएसके की तरफ से देखें ना तो इनका बॉलिंग है ना थोड़ी दिक्कतें कर रहा है, कभी पथिराना बाहर हो रहा है, कभी रहमान बाहर हो गया, तो बॉलिंग अभी तक इनकी फिक्स नहीं हो पाई। जो फिक्स बॉलर है वो है दीपक चहर, पर बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो रहा है, बट इस मैदान पर रिकॉर्ड अच्छा है, सोलह मैच खेले बाईस विकेट और केकेआर के अगेंस्ट नौ मैच खेले ग्यारह विकेट। लास्ट मैच में भी एक विकेट मिल गया। तुषार देशपांडे की बात करें तो लास्ट दो मैचों से गाइस इसको विकेट नहीं मिल रहा और केकेआर के अगेंस्ट तो अभी तक चार मैच में केवल दो ही विकेट मिले। यहाँ पे तीक्षाना की बात करें, तीक्षाना का गाइस मैंने हमेशा से कहा है कि एम ए चिदम्बरम स्टेडियम तीक्षाना को उतना सूट नहीं करता। इस मैदान पर इसको आठ मैच में केवल तीन ही विकेट मिले और लास्ट तीन मैचों में एक एक, और मुकेश चौधरी को लास्ट मैच में एज ए इंपैक्ट प्लेयर मौका मिला था, बट अभी तक कुछ खास नहीं कर पाया। तो यहाँ पर गाइस अभी के लिए मेरे हिसाब से एकमात्र बॉलर है जो सेलेक्ट करने लायक है वो है दीपक चहर, उसके अलावा कोई नहीं। अब उसके अलावा कौन हो सकता है वो मैं अभी आपको दो टीम दिखाऊंगा ना, तब बता दूंगा कि आप किसको लेके आ सकते हैं।
केकेआर की अगर मैं बॉलिंग की बात करूं तो यहां पर इनके पास भी चार ऑप्शन है। पहला है स्टार्क, इसका इस मैदान पे रिकॉर्ड अच्छा है स्टार का, पांच मैच सात विकेट और सामने वाली टीम के अगेंस्ट सात मैच दस विकेट और लास्ट मैच में दो विकेट लेकर आए हैं। वरुण चक्रवर्ती गाइस काफी ज्यादा इंपैक्टफुल हो सकता है इस पिच पर। आप देखिए इस वेन्यू पर पांच मैच सात विकेट है और सीएसके के अगेंस्ट आठ मैच नौ विकेट और लास्ट मैच में भी तीन विकेट निकाल के लाया रहा है। हर्षित राणा तो वैसे ही जबरदस्त फॉर्म में है, पांच विकेट ले जा चुका है और यहाँ पे है वैभव अरोरा जिसको as a impact player last match में लाया गया था, वो भी तीन विकेट निकाल के दे दिया। तो इनमें से गाइज अपन किसको लेने वाले हैं अपन फाइनल टीम में, वो अभी अपन देखने वाले हैं। अब देखिए सीएसके के आज के मैच में मिशेल सेंटनर को लेके आएगा, मुझे बहुत हाई chance लग रहे हैं कि सेंटनर खेल सकता है। अब सेंटनर खेलेगा तो मोइन अली को बाहर बैठना पड़ेगा, ऐसा हो सकता है। पर सेंटनर एक बहुत बढ़िया प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। बाकी समीर रिजवी को बाहर हो गए, शार्दुल ठाकुर की भी गाइज आज के मैच में हो सकता है वापसी हो, तुषार देशपांडे को हो सकता है बेंच में बैठना पड़े या मुकेश चौधरी को, क्योंकि शार्दुल ठाकुर अगर आज के मैच में खेलता है तो पक्का से रख लेना केकेआर के अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत अच्छा है शार्दुल ठाकुर का। यहाँ पे आप देख सकते हैं दस मैच बारह विकेट। केकेआर की तरफ से मुझे नहीं लगता गाइस आज के मैच में कोई बदलाव होगा, क्योंकि टीम जिस विनिंग जोन में खेल रही है मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई बदलाव होगा। तो यहाँ पर गाइस वैसे सबके रिकॉर्ड लिखे हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब गाइस आज के मैच के लिए है ना, मैं आपको प्लेयर बैटल दिखाने जा रहा हूं जिसके बेस पर आप ये डिसाइड कर सकते हो कि हाँ मैं इस बड़े प्लेयर को ड्रॉप कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि सामने वाली टीम के पास वो बॉलर है जो कहीं ना कहीं इसको आउट कर सकता है। तो आज के मैच के लिए देखिए ऋतुराज गायकवाड़ की बात करूं, वरुण चक्रवर्ती के अगेंस्ट में स्ट्रगल है, छत्तीस बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है वरुण चक्रवर्ती ऋतुराज गायकवाड़ को। अजिंक्य रहाणे को सुनील नारायण आप देखिए इकसठ बॉलों पे चार बार आउट कर चुका है। ये बहुत बड़ा बैटल है नारायण और सुनील रहाणे का, और यहाँ पे ऋतुराज और वरुण चक्रवर्ती का, कहीं ना कहीं ये दोनों स्पिनर्स स्ट्रगल करा रहे हैं। इसके अलावा रविंद्र जडेजा को सुनील नारायण दो बार, मोइन अली को सुनील नारायण तीन बार और सुनील नारायण को खुद रविंद्र जडेजा सात बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है भाई, ये आप देख सकते हैं। तो आज के मैच में आपको स्टार्टिंग ओवर्स में रविंद्र जडेजा बॉलिंग कराता हुआ दिखे तो आप सरप्राइज मत होना, कहीं ना कहीं रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। आप देखें यहाँ पे जडेजा सुनील नारायण को दो बार आउट कर चुका है, एक बहुत ही तगड़ा बैटल है यहाँ पे आप देख सकते हैं। क्या चेन्नई आज के मैच में कोई चेंज करेगा? सीएसके की तरफ से क्या बेंच पे बैठे हुए प्लेयर्स को मौका मिलेगा? अब अपन final team death over bowling उस पॉइंट पे जाने वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन आने वाला है। मेरे हिसाब से देखिए पथिराना हो सकता है, पता नहीं क्यों रीजन से बाहर हुआ, अगर खेलता है तो मैं पक्का रखूंगा, बाकी कोई बदलाव नहीं होगा। केकेआर तो देखिए वैसे भी कोई चेंज नहीं करने वाला। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन आ गया मेरे इस वीडियो का कि जो मैंने आपको ऑलराउंडर्स बताए, बॉलर्स बताए, इनमें से अपन फाइनली किसको पिक करें। तो मेरे फाइनल पिक करने का एक क्राइटेरिया होता है कि जो बॉलर कंप्लीट ओवर्स करे और डेथ में बॉलिंग करे उसको मैं पिक करता हूं। तो अगर मैं चेन्नई के लास्ट मैच की बात करूं तो तीक्षणा और जडेजा ने कंप्लीट ओवर्स कराए थे पूरे आठ, दोनों ने मिलके। बाकी कराए दीपक चहर ने, मुकेश चौधरी ने, तुषार देशपांडे, मोइन अली, रचिन रविंद्र, मतलब सबको लगा दिया गया था। और डेथ में आए थे तुषार और दीपक चहर। अब इनमें से किसको लेकर आए, क्योंकि इनमें से मैक्सिमम की फॉर्म ही अच्छी नहीं है। तो यहां पे देखिए दीपक चहर तो कंफर्म पिक होगा क्योंकि कंप्लीट ओवर्स भी लगभग ही कर लेता है और डेथ में भी करा रहा है। इसके अलावा जडेजा को भी मैं रख लूंगा क्योंकि ये बैटिंग भी अच्छी कर रहा है, हर मैच में बीस बाईस रन बना रहा है। तो दूसरा प्लेयर यहाँ पे जडेजा हो गया। और तीसरा प्लेयर गाइज आप यहाँ पे रचिन या मोइन अली में से किसी एक को रख सकते हो। मेरे हिसाब से मोइन अली ज्यादा बेटर है क्योंकि बॉलिंग भी कर रहा है, ठीक है। बाकी आप रचिन को लेना चाहो तो उसको भी रख सकते हो। केकेआर की तरफ से वैभव अरोरा, सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती ने कंप्लीट ओवर्स कराए थे। रिमेनिंग कराए स्टार्क ने, रसेल ने, वेंकटेश ने, हर्षित राणा ने। जो डेथ में बॉलिंग कराई वो कराई स्टार्क ने, रसेल ने और हर्षित राणा ने। अब देखिए गाइस यहाँ पे सीधा सीधा पिक हो रहा है। रसेल को तो पक्का रखना ही पड़ेगा क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है। सुनील नारायण को पक्का रखना ही पड़ेगा, बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है। वरुण चक्रवर्ती कंप्लीट ओवर्स भी करा रहा है और अच्छी फॉर्म में भी लग रहा है, तो इसको भी रखना पड़ेगा। और चौथा प्लेयर गाइज आप या तो वैभव अरोरा के साथ जाइए या फिर हर्षित राणा के साथ, इन दोनों में से जो आपको बेस्ट लगे आप रख सकते हो। बाकी स्टार को भी आप लेना चाहो ले सकते हो। अब गाइज आज के मैच के लिए मैंने आप लोगों के लिए दो टीम बनाई जो मैं हमेशा बनाता हूं। एक टीम वो जो सेफ टीम है जो आप स्मॉल लीग वगैरह में यूज कर सकते हैं। एक टीम थोड़ी सी रिस्की है जो मेरे पीछे आपको दिख रही होगी स्क्रीन पे, अभी मैं दिखाऊंगा क्या टीम है। तो दोनों टीम दिखा देता हूं, कैसे यूटिलाइज करना है वो भी आपको बता दूंगा। बट My11Circle ऐप को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, कर लीजिए, क्योंकि गाइज आप देखिए यहाँ पे वीआईपी टिकट्स आप विन कर सकते हैं मैच के, केवल वीआईपी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके पक्का से। सबसे पहले गाइज सेफ टीम दिखा रहा हूं। विकेट कीपर सेक्शन में रखा है फिलिप साल्ट को, यहाँ पे बैटिंग में रखा है शिवम दुबे, ऋतुराज गायकवाड़, डैरी मिशेल और रिंकू सिंह, चार बैटर्स को रखा है। ऑलराउंडर्स में रखा है रसेल, सुनील नारायण, रचिन रविंद्र और रविंद्र जडेजा, और बॉलिंग में रखा है हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती। ये वाली team as a safe team है जो आप आज के मैच में यूटिलाइज कर सकते हैं। इसके बाद अगर मैं दूसरी टीम की बात करूं तो इस टीम में मैंने क्या-क्या बदलाव किया है देखिए। इस टीम में गाइज मैंने देखिए विकेट कीपर सेम रखा है, बैटर में मैंने शिवम दुबे को रखा है, बट यहाँ पे रहाणे को लिया है, ऋतुराज गायकवाड़ को मैंने यहाँ से ड्रॉप कर दिया है कि हो सकता है ऋतुराज आज के मैच में फ्लॉप हो जाए। रिंकू सिंह को मैंने सेम रखा है, श्रेयस अय्यर को लिया है मैंने यहाँ पे डैरी मिशेल को ड्रॉप कर दिया, तो यहाँ पे ऋतुराज ड्रॉप है, डैरी मिशेल ड्रॉप है, दोनों प्लेयर ड्रॉप है। बैटर में यहाँ पे रसेल को रखा है, सुनील नारायण को रखा है और यहाँ पे मैं मोइन अली को ले आया हूं, आप देख सकते हैं। और मैंने यहाँ पे रचिन रविंद्र को भी ड्रॉप कर दिया और रविंद्र जडेजा को भी ड्रॉप कर दिया, मतलब दोनों आर मैंने यहाँ पे ड्रॉप कर दिए। और बॉलिंग में रखा है हर्षित राणा, दीपक चहर और मिशेल स्टार्क। तो ये वाली टीम गाइज होने में जरूर रिस्की टीम है, बट अच्छा करके दे सकती है, क्योंकि इस टीम में जो डिफरेंशियल है वो है श्रेयस अय्यर, रहाणे, मोइन अली, मिशेल स्टार्क और दीपक चहर। तो ये वाली टीम भी गाइज आज के मैच में यूटिलाइज कर सकते हैं। तो दोनों टीम मैंने बता दी है, जो टीम आपको बेस्ट लगे लगा सकते हो, बाकी ये टीम थोड़ी ज्यादा बेटर है। कप्तान वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में भी चॉइस की बात करूं तो सीवीसी के लिए नारायण, रसेल दोनों बेटर पिक है आज के मैच के लिए। ठीक है गाइज, बाकी guys My11Circle app पे जो वीआईपी टिकट्स का ऑफर चल रहा है, पक्का से जाके आप ज्वाइन कर लेना, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और comment में। तो CHE versus KKR guys 22 IPL match prediction detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है, कौन सा प्लेयर है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच बन सकता है? आंसर आप comment सेक्शन में जाके देना और आंसर देते समय आपको लिखना है CSK vs KKR, जो भी आंसर है जाके दे देना। तो गाइज मेरा वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था, और आप लोगों ने हमेशा की तरह इस वीडियो पे भी इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना। ठीक है भाइयों, नमस्कार।